हेलो फ्रेंड्स तो आप सभी का Niyamit Rasoi में स्वागत है।
शिवरात्रि की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ, खुश रहो और सदा मुस्कुराते रहो। तो व्रत सभी लोग करते हैं तो व्रत में हम बनाएँगे आज फलार। तो सभी लोग खाते हैं, मीठा खा खा कर हो गए हैं बोर। तो हम बनाएँगे साबूदाना के बड़े। साबूदाना के बड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम साबूदाना को भिगो देंगे लगभग एक से दो घंटे के लिए। तो साबूदाना अच्छे से भींग गया है, सॉफ्ट हो गया है अंदर तक। तो मैंने इसको एक चलनी पर निकाल लिया था, इसका जो एक्स्ट्रा पानी था वो निकल गया है। और इसमें थोड़े सी हम डालेंगे पीनट का, जो मैंने पीनट ली थी उनको अच्छे से रोस्ट कर लिया था, थोड़ा सा भून लिया था और उसका एक मोटा मोटा सा मैंने दरदरा सा पाउडर बना लिया है। और इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो मैंने एक हरी मिर्च को बारीक काट लिया था और खूब सारे इसमें धनिए डालेंगे। और इसमें बारीक कटी हुई एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया था, उसको बारीक काट लिया है। और इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि व्रत की चीज़ हम बना रहे हैं तो इसमें सिर्फ हम लोहारी नमक का ही इस्तेमाल करेंगे। तो स्वाद के अनुसार इसमें हमने लोहारी नमक डाला है, जो इसे सेंधा नमक कहते हैं, फलार वाला। और एक चम्मच इसमें हम डालेंगे काली मिर्ची का पाउडर। बस इतनी ही चीज़ें डालेंगे। और हरी मिर्च भी डाल दी थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और हमने लिए हैं तीन आलू। तो आलू हम मिक्स करेंगे इसमें, तभी तो हमारे आलू बड़ा और sabudana vada बनेंगे। तो इनको हम हल्के से कद्दूकस कर लेते हैं। हमें इसमें टुकड़े बिल्कुल नहीं रखने हैं, बिल्कुल बारीक घिसना है आलू को। और आलू आप उतने ही डालिए जितना आप साबूदाना लें, क्योंकि आप ज़्यादा आलू इसमें डाल लोगे तो इसमें है ना ज़्यादा सा तेल भर जाएगा और हमारे बड़े हैं बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे, ऑयली ऑयली बनेंगे। अगर आप इसी तरीके से बड़े बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी बनते हैं sabudana vada. तो हाथ में थोड़ा सा लेंगे ऑयल हल्का सा, जिससे कि हाथों में चिपके ना और अच्छे से हमारे बड़े या टिक्की साबूदाना का नाश्ता कुछ भी कह सकते हैं आप इसको। तो अच्छे से बना लिया मैंने इस तरीके से, जैसे आलू की टिक्की बनती है वैसे ही बना लिया। तो देखिए हम आपको और भी दूसरा बना के दिखाते हैं कि कैसे बनाना है। कोई ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है और इतना अच्छा और इतना टेस्टी नाश्ता बनता है कि आप का मन करे तब आप इसको बनाकर खा सकते हैं। तो आप इसमें और भी मसाले डाल सकते हैं अगर आप व्रत में नहीं बना रहे हैं तो, और व्रत के लिए बनाएं तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो सारे बड़े हमारे बनकर तैयार हो गए हैं और हमने तेल को गरम कर लिया था और तेल हमने थोड़ा सा ज़्यादा गरम किया है, उसमें डाल दिए मैंने।
अब इनको हम फ्राई कर लेते हैं। आप चाहें तो इन, इनको सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। हमने इनको डीप फ्राई किया है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से सिक रहे हैं। हल्का सुनहरा होने के बाद इनको हम पलट देते हैं। तो आप व्रत में इस तरीके का नाश्ता एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आपको खाने में बहुत ही ज़्यादा ये अच्छे लगेंगे। और आप जब भी बनाएं इनको तो आप इनको बच्चों के टिफ़िन में भी पैक कर सकते हैं और सुबह चाय के साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप चटनी चाय किसी के साथ में इसको सर्व करिए। तो देखिए कितना अच्छा सा कलर आया इसमें, बहुत ही अच्छा कलर आया है। ये ऊपर से Crispy और अंदर उतने ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। तो साबूदाना की कई तरीके की हमने Recipe बनाई है। साबूदाना की खिचड़ी है, साबूदाना की खीर है। अगर आपको चाहिए तो उसकी लिंक हम आपको दे देंगे, आप उस पर जाकर देख लीजिएगा। तो हमारे बातों बातों में साबूदाना बड़े भी बन के तैयार हो गए हैं। तो दूसरा बैच है उसको भी डाल देते हैं। तो देखिए सारे साबूदाना के बड़े बन गए हैं। लगभग दो से तीन पीस मैंने उसको बचा कर रख दिया है। तो देखिए इतने सारे बन गए हैं, थोड़ा सा बचा था मैंने उसको रख दिया है। जब मन करे तब आप उसको बना सकते हैं। आप इनको ऐसे ही बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं। जब आपका मन करे तब आप इसको फ्राई करके खा सकते हैं। तो देखिए सारे बड़े हमारे कितने बढ़िया फूले फूले बहुत ही अच्छे से बने गए हैं। इनका कलर बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। जितना प्यारा इनका कलर है उतने ही ज़्यादा ये टेस्टी भी बनते हैं। तो इनको हम खाएंगे चटनी के साथ में। हरे धनिए की दही वाली चटनी बनाई है। अगर आपको इसकी लिंक चाहिए तो हम उसको डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप उस पर जाके देख सकते हैं। तो देखा आपने कितना क्रंची बना है हमारा sabudana vada, और ऊपर से क्रंची है और अंदर से सॉफ्टनेस है इसके अंदर। तो आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक करिएगा, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने में कोई भी पैसा खर्च नहीं होता है और दोस्तों को।